नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। बारहवें भाव के अंदर सूर्यदेव कैसा रिजल्ट देंगे? बारहवें भाव का मतलब लगन से अगर आप गिनोगे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ट्वेल्थ हाउस के ट्वेल्थ हाउस में आके सूर्यदेव अपने कैसे रिजल्ट देते हैं, यही मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, कुंडली का छठा आठवां बारहवां ये त्रिक भाव होते हैं। इसमें कोई भी ग्रह कोई भी ग्रह यहाँ पे अपने शुभ फल नहीं देता। यहाँ पे आपको नकारात्मक फल ही देखने को मिलेंगे। हालांकि सूर्य देव को त्रिक भाव का दोष नहीं लगता, क्योंकि सूर्य क्या है, आत्मा है, तो उनके नकारात्मक फल में थोड़ी कमी जरूर आ जाएगी, पर वो अपना शुभ फल नहीं देखें। पर यहाँ पे सूर्य देव अगर विपरीत राजयोग बनाते हैं तो फिर यहाँ पे बहुत अच्छा फल। विपरीत योग का मतलब विपरीत राजयोग, एक राजयोग की तरह आपको फल मिलेंगे। कैसे बताऊंगा। तो दोस्तों, जनरली कैसे रिजल्ट मिलते हैं बारहवें भाव में बैठ के सूर्य के, ये आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, सूर्यदेव जो होते हैं वो आपके पिता हैं, ग्रहों के अंदर उनको राजा माना गया है, स्वाभिमान के कारक है, ईगो के कारक है, कॉन्फिडेंस के कारक है, सोना के कारक है। साथ के साथ इसके साथ आपका सामाजिक समाज में मान सम्मान पद प्रतिष्ठा के कारक हैं। इन सब चीजों के सूर्य कारक हैं। बीमारियों के अंदर हड्डी, आंख, दिल से रिलेटेड बीमारियों के कारक है, तेज के कारक है। सूर्यदेव अगर यहां पे बैठ गए, चाहे वो अपनी ऊंच राशि में ही क्यों ना हो, यहां पे उनको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो यहां पे कैसे रिजल्ट देखे गए हैं, देखिए, अगर सूर्य यहां पे बैठ जाते हैं तो सूर्य की दशा अंतर्दशा में आमदनी कम, खर्चा ज्यादा होगा जातक का। सूर्यदेव अगर बारहवें, अभी मैं आपको नकारात्मक फल बता रहा हूं, अब सकारात्मक मतलब अगर यहाँ पे सूर्यदेव विपरीत राजयोग बनाएंगे तो उसमें आपको कैसा फल देगा वो आपको मैं बाद में बताऊंगा। पहले नकारात्मक फल, तो सूर्यदेव यहाँ पे बैठने के बाद कैसा, आमदनी के आमदनी कम, खर्चा ज्यादा, मेडिकल चीजों पे जातक के ज्यादा खर्चा होंगे, कुटुंब को लेके जातक को मेडिकल चीजों पे बहुत खर्चा करना पड़ेगा। सूर्य रिप्रेजेंट करते हैं आंखों को, यहाँ पे उल्टी आंख में जातक की रोशनी कम या आंख में दिक्कत हो सकती है। सूर्य के ऊपर अगर राहु, शनि या केतु की दृष्टि हुई तो जातक को बीपी से रिलेटेड दिक्कत हो सकती है। सूर्यदेव अगर यहाँ पे सात लिखा है, इसमें सूर्यदेव है, तो जातक को दिल से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। अगर तुला राशि में हो सूर्यदेव नीच के और त्रिक भाव में बैठे हो, ऐसे जातक को हार्ट अटैक आते हुए भी देखा है। सूर्यदेव यहां पे हटने के बाद देखा कि जातक को एक बार अपमान जरूर होना पड़ता है, एक बार अपमानित जरूर होना पड़ता है, और जातक के शत्रु बहुत होते हैं।
सूर्यदेव अगर यहाँ पे बैठे तो जातक को पिता का से लाभ नहीं मिलता, या पिता होते हैं तो पिता के साथ जातक की अनबन रहती है, विचारों में मतभेद होते हैं। सूर्यदेव यहाँ पे बैठने के बाद जातक को शारीरिक और मानसिक रूप से कष्ट देते हैं। जातक को पैतृक संपत्ति को लेकर कोर्ट कचहरी में जाना पड़ सकता है। जातक का शत्रु का भय बना रहेगा। ऋण लेंगे तो उसको चुकाने में दिक्कत होगा। इस तरह के जातक को फल देखने को मिलेंगे। और अगर यहां पे पांच लिखा हो या यहां पे पांच लिखा हो, छह आठ बारह में कहीं पे भी पांच लिखा हो, और जो आपके लग्नेश हैं, कुंडली के कोई भी लग्नेश होते हैं, जो जो पहले भाव में जो राशि होगी, जो उनके मालिक होंगे वो लग्नेश हुए, अगर वो बली हैं सामान्यतः, और यहां पे पांच लिखा है, छह आठ बारह, इन किसी भी भाव में पांच लिखा है और सूर्यदेव यहां पे बैठे तो फिर विपरीत राजयोग बन जाता है, जातक को प्रबल रिजल्ट मिलते हैं। तो कैसे? जातक इनिशियल स्टेज में तो थोड़ी दिक्कत जरूर देखेगा, पर बाद में संघर्ष करके बहुत अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर लेगा, राजा के समान जिंदगी जीने वाला होगा। ऐसे जातक विदेश में जाके अपना कैरियर बनाते हैं, विदेश में जाके नौकरी का युग बनता है, वहां पे जातक वहां पे जाके जातक बहुत पैसे कमाता है। जातक एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड अगर नौकरी करेगा तो जातक को उसमें बहुत फायदा होगा। कोर्ट कचहरी में विजय करा देते हैं, ऋण को चुका के, ऋण का, उस ऋण से उनका बहुत अच्छा काम बनने वाला होता है। तो यहां पे सूर्यदेव बैठ के अगर विपरीत राज्यों की स्थिति में होंगे तो बहुत अच्छा फल देंगे। सूर्यदेव अगर यहां पे बैठा होता है, ऐसे जातक को धार्मिक देखा गया है। ये जो भाव है बारवा, बारवा जो भाव होता है वो बृहस्पति और राहु से भी वास्ता रखता है, तो कुंडली में इन दोनों का भी स्ट्रोंग होना बहुत जरूरी है। ऐसे में सूर्य यहाँ पे बैठा है तो जातक को संतान पे बहुत खर्चा करना पड़ता है। जातक के संतान स्टडी के लिए बाहर जाते हैं और सूर्यदेव यहाँ बैठ के फिजूल खर्चे करवाते हैं। अगर पर विपरीत राजयोग बना रहे होंगे फिर जातक को उल्टा, यानी जातक को प्रबल रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों मैंने बताया sun in twelfth house, बारह भाव में वो कैसे रिजल्ट देंगे। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, धन्यवाद, और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा।